Hey guys, welcome my channel. Guys, आज इस video में हम एक three phase five H P V six submersible motor का Winding, connection, फिटिंग सब कुछ इस video में आपको दिखाने वाले हैं। सो video को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखते रहना, video काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। ये एक फोर स्टेज का मोटर है और दोस्तों इसमें आज हम करने वाले हैं Chain Winding. एक अठारह सौ आर पी एम का फोर फोर्टी वोल्ट पे चलने वाला मोटर है, 3phase motor. सब कुछ जानकारी इस video में आपको देखने को मिलेगी। उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और नया नया video सबसे पहले देखने के लिए इस घंटे के बटन को प्रेस करके दोस्तों आप इसको ऑल पे सेट कर लीजिए, ताकि हमारा हर आने वाले की video नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। video अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिए। आइए video स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले motor winding करने से पहले इसके बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन जानना चाहिए। जैसे कि इस मोटर का मेन बॉडी की लंबाई है 27 सेंटीमीटर, इसका जो गोलाई साइज है वो है 44.5 सेंटीमीटर और यहाँ पे इसका जो इनर डाई है वो है 11 सेंटीमीटर के आसपास। इसका आउटर डायमीटर है 13 सेंटीमीटर के आसपास और इसका जो स्टैम्पिंग साइज या कोर का लेंथ है वो 18 सेंटीमीटर के आसपास। इसमें टोटल आपको 24 स्लॉट यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो आइए अब हम कॉइल बना लेते हैं। देखिए, कॉइल हमने कुछ इस तरह से बना कर रख दिया है। कॉइल का जो लंबाई रहेगी वो होगी 11 इंच लंबाई में और इसका जो एस डब्ल्यू जो रहेगी वायर का वो होगी 1.3 कॉपर वायर का एस डब्ल्यू जी यहाँ पे रहेगी। देखिए, हमने यहाँ पे कॉइल करना स्टार्ट किया है और फिर यहाँ पे आके ये ख़त्म हो गया। तो यहाँ पे आपको टोटल दो लीड ही देखने को मिलेगी, एक साथ चार कॉइल बनेगी। और इस कॉइल में हमने टर्न दिया है 24 टर्न, इसमें भी 24 टर्न हमने दिया है। उसके बाद जो थर्ड वाला कॉइल है इसमें भी हमने 24 टर्न्स दिया है और फोर्थ वाला कॉइल में भी 24 टर्न्स, यानी सभी कॉइल में दोस्तों टर्न का संख्या जो है वो सेम रहेगी। इस तरह से आपको टोटल तीन सेट कॉइल बना लेना है, तभी कंप्लीट हो जाएगी। टोटल कॉइल का जो वेट रहेगी वो होगी तीन किलो दो सौ तीस ग्राम के आसपास। आप देख सकते हो ये इसका एक्यूरेट वेट है। इसके बाद हम कॉइल Winding करेंगे। तो कॉइल Winding करने से पहले इसमें जो स्लॉट है, इस खाली स्लॉट में आपको पीवीसी फिल्म पेपर डालना होगा। सात नंबर का पेपर काट के आप इसमें डाल दीजिए। जैसे कि देखिए, हमने यहाँ पे पेपर काट कर डाल के कंप्लीट कर दिया है। अब हम इसकी जो राउंड है इसमें इस तरह से एक सात नंबर या फिर आप पाँच नंबर का फिल्म पेपर लगा दीजिए, ताकि जब हम वायर डालें तो उसकी जो कवर है वो लीकेज ना हो, कहीं पे भी काट ना लगे। तो इसलिए ये हमारा सेफ्टी के लिए ये पेपर डालना ज़रूरी है।
उसके बाद दो पेपर हम लेंगे और इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे। आप किसी भी ऑयल इस्तेमाल कर सकते हो, कोकोनट का या फिर सरसों का ऑयल यहाँ पे लगा लीजिए। इससे क्या होगी, वायर डालने में आसानी होगी। और यहाँ पे देखिए किसी भी स्लॉट से आप winding शुरू कर सकते हो। तो हमने लेफ़्ट हैंड की तरफ किसी भी एक स्लॉट में डाल दिया एक पेपर। उसके बाद यहाँ पे हम काउंट करेंगे, देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। यानी दोस्तों हमारा जो कॉयल का पिच रहेगी वो होगी, जो सबसे फास्ट कॉयल रहेगी वो होगी एक से दस स्लॉट में, और जो सेकंड वाला कॉयल आएगी वो होगी एक से बारह स्लॉट में। तो यहाँ पे अगर बीच में आप देखेंगे तो आपको आठ स्लॉट यहाँ पे खाली दिखाई देगी अगर आप गिनती करेंगे तो। तो इस तरह से आप स्लॉट की काउंटिंग कर सकते हो। आप देखिए यहाँ पे एक सेट हमने कॉयल ले लिया है, इसमें से आपको दो छोटा कॉयल और दो बड़ा कॉयल मिल जाएगी। तो इसमें से हमने किसी भी एक छोटा कॉयल को ले लिया है और देखिए राइट हैंड साइड हमने रख दिया है आउटर वायर जो दूसरी कॉयल से कनेक्टेड है, और लेफ्ट हैंड साइड यानी इनर वायर यहाँ पे हमने रख दिया है। ये हमारा लेफ्ट हैंड साइड है। अब कॉयल को कुछ इस तरह से आपको पतला बना लेना है। आपके सामने की तरफ जो लॉक है उसको नहीं खोलना है, ठीक है, उसको इस तरह से रख देना है। आपको कॉयल डालने के बाद उस लॉक को खोल देना है। कॉयल को इस तरह से पकड़ के आपको स्लॉट के फिल्म पेपर के ऊपर डाल देंगे तो बहुत ही आसानी से हमारा कॉयल चला जाएगी। सॉरी दोस्तों, आपको फास्ट कॉयल डाल के हमने नहीं दिखा पाया क्योंकि हमारा जो कैमरा था वो ऑफ हो गया था, इसके लिए आपको नहीं दिखा। आपको सेकंड कॉयल डाल के दिखाऊंगा। इसके बाद इस कॉयल के ऊपर हमने ये सात नंबर का फिल्म पेपर डाल दिया है। ये आप डाल भी सकते हो या फिर नहीं भी डाल सकते हो, कोई बात नहीं, लेकिन आपको इसके ऊपर ये जो V6 का स्टिक है लकड़ी का वो लगाना ही पड़ेगा। देखिए हमने फिल्म पेपर इसलिए डाला क्योंकि इसका जो कोर का जो हालत है ना वो ठीक नहीं है, तो कोर के हिसाब से हमने जो है इसमें फिल्म पेपर डाला। वो उससे क्या होगी, कॉयल हमारा बहुत ज़्यादा सेफ हो जाएगी। अब कॉयल को कुछ इस तरह से आपको सेप बनाना पड़ेगा कि दूसरे कॉयल इस तरह से इसके ऊपर बैठ सके। तो यहाँ पे हमने जो है इस तरह से कॉयल सामने की तरफ तो सेप बना दिया, पीछे की तरफ आप देखिए इस लॉक को आपको खोल के निकाल देना है।
और कॉइल
कुछ इस तरह से यू टाइप में आपको सेप देना पड़ेगा। ये देखिए इस तरह से। आप देखिए हम दूसरा कॉयल डालेंगे, बिल्कुल इसकी बाजू में जो ऊपर स्लॉट की स्लॉट खाली है, आप काउंट करेंगे तो वो आएगी आपकी एक से बारह स्लॉट में। देखिए कुछ इस तरह से काउंट करेंगे तो ठीक है। अब हम आपको नेक्स्ट कॉयल यानी दो नंबर कॉयल डाल के दिखाएंगे। कुछ इस तरह से फिल्म पर डाल देना है। उसके बाद जो दूसरा कॉयल आएगी इसके साथ ही जुड़ा हुआ उसको लेना है और इसका जो सीरीज वायर है वो आप देखिए राइट हैंड से होते हुए लेफ्ट हैंड की तरफ आएगी और राइट हैंड की तरफ हमारा दोस्तों आउटर वायर रह जाएगी। कॉयल को इस तरह से पतला बना के पेपर के ऊपर इस तरह से डाल के धीरे धीरे करके उसको जो है घिसाना है इस तरह से देखिए, और फिर आपकी कॉयल जो है स्लॉट के अंदर चला जाएगी।
उसके बाद आप चाहो तो स्टिक की मदद से इसको और भी आसानी से इसको बिठा सकते हो और नहीं तो इसको फिल्म पर डाल के भी इसको बिठा सकते हो। और एक बार में ही आपका जो कॉयल स्लॉट के अंदर पूरी की पूरी चला जाएगी। हमने हर एक स्लॉट में इस तरह का जो सात नंबर का पेपर है वो कॉयल के ऊपर डालेंगे और उसके बाद उसके ऊपर हम जो है छः नंबर का ये स्टिक लगाएंगे, लकड़ी का स्टिक। ये आपको मार्केट में ख़रीदने मिल जाएगी, ये बना बना ही मिल जाती है। और इस तरह से इसको इसको डाल देना है। देखिए ये पेपर तो हम सभी मोटर में नहीं डालते, जैसे कि आपको बताया पेपर डालने से देखिए कोर की जो धार होती है उससे कॉयल जो है बच जाती है, बहुत ही सेफ्टी हो जाती है। तब चाहो तो इसको डाल सकते हो और नहीं तो नहीं भी डाल सकते हो, कोई बात नहीं। लेकिन नीचे वाला जो फिल्म पेपर है उसको तो आपको डालना ही पड़ेगा और ऊपर का फिल्म पेपर आपका मर्ज़ी है, क्योंकि यहाँ पे इसका हमने पहले बताया कि कोर की हालत ठीक नहीं है, इसलिए हमने ऊपर की तरफ भी फिल्म पेपर डाल दिया। अब इस लॉक को हम खोल देंगे और इसको इसके पीछे बिठाने की कोशिश करेंगे, दूसरी कॉइल को फर्स्ट कॉइल के पीछे। अब देखिए यहाँ पे हमारा लेफ्ट हैंड साइड हो गया inner wire, right hand side हो गया आउटर वायर। अब आपको यहाँ पे एक बात समझना पड़ेगा कि हमने यहाँ पे पहला सेट का जो चार कॉइल है इसमें से दो डाल दिया है और दो कॉइल हमको यहाँ पे छोड़ देना है, ठीक है जी। अब इसको हम इसको इस तरह से घुमाएंगे थोड़ा सा राइट हैंड की तरफ। अब यहाँ पे देखिए तीन स्लॉट छोड़ के हम चार नंबर स्लॉट में फिल्म पेपर डालेंगे। राइट हैंड की तरफ तीन स्लॉट छोड़ के चार नंबर स्लॉट में हमने फिल्म पेपर डाल दिया है। देखिए हमने इसमें Chain Winding करेंगे। यहाँ से काउंट करते हैं, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और ये दस। अब यहाँ पे एक पेपर डालेंगे हम, फिल्म पेपर। ये देखिए कुछ इस तरह से तो हो गया एक से दस स्लॉट में। फिर से हम जो डालेंगे तो पहला सेट का दो कॉइल हम डाल के बाकी दो कॉइल छोड़ देंगे। अब दूसरा सेट ले लिया है, इसमें से भी दो कॉइल लेंगे, एक बड़ा कॉइल और एक छोटा कॉइल, और बाकी दो कॉइल हम छोड़ देंगे, उसे हम बाद में डालेंगे। देखिए राइट हैंड की तरफ हमारा आउटर वायर और लेफ्ट हैंड की तरफ हमारा इनर वायर पहले की तरह ही छोड़ दिया। अब कॉइल को कुछ इस तरह से पहले की तरह चौड़ा बना लेंगे और फिर फिल्म पेपर के ऊपर इस तरह से इसको बिठा के धीरे धीरे कॉइल को हम अंदर की तरफ दबा देंगे और फिर देखिए कॉइल आसानी से स्लॉट के अंदर आपका चला जाएगा। और आप चाहो तो एक बार फिर से स्टिक की मदद से इसको और भी आसानी से इसको बिठा के अच्छे से क्लियर कर सकते हो। अब फिल्म पेपर को हम बाहर निकाल लेते हैं और ये देखिए आसानी से हो गया। अब देखिए इसका भी सेम टू सेम हमने इस तरह से शेप बना लेना है।
और पीछे की तरफ भी इसी तरह से आपको शेप बना लेना है। हर एक कॉयल डालने के बाद कॉयल का दोस्तों शेप बनाना बहुत ज़रूरी होती है, नहीं तो बाकी जो कॉयल है उसको आप बाद में बिठाने में दिक्कतें हो सकती है। इसका भी नेक्स्ट कॉयल हम डालेंगे एक से बारह स्लॉट में, तो बाजू वाला स्लॉट में ही फिल्म पेपर डाल देते हैं और इस साइड में भी आपको जो है इसकी ऊपर की तरफ जो स्लॉट एक है इसमें हम एक दूसरा फिल्म पेपर डाल देंगे। फिर आप देखेंगे तो आपका राइट हैंड साइड दो स्लॉट खाली छूट जाएगी। इसी तरह से दो स्लॉट गैप रख के रख के आपको जो है कॉइल Winding करते जाना है लेफ्ट हैंड की तरफ। देखिए यहाँ पे दो स्लॉट हमने छोड़ दिया राइट हैंड की तरफ, तो इस तरह से दो स्लॉट आपके गैप होते होते जाएगी। अब इसका दूसरा कॉइल हम ले लेते हैं और बाकी दो कॉइल हम यहाँ पे छोड़ देंगे। तो अब दूसरा सेट का हमारा दूसरा कॉइल डाल रहे हैं और इसका भी देखिए राइट हैंड की तरफ हो गया आउटर वायर और लेफ्ट हैंड की तरफ होगी इसका सीरीज वायर। और इस तरह से हम फिर से वो एक ही जो है तरीका इस्तेमाल करेंगे, कॉइल को चौड़ा बना के स्लॉट के अंदर डाल देंगे। और देखिए हो गया। अब फिर से हम फिल्म पेपर बाहर निकाल लेंगे और फिर इसके ऊपर फिल्म पेपर डालने के बाद स्टिक लगाएंगे। हर एक स्लॉट के ऊपर आपका स्टिक लगाना पड़ेगा, लकड़ी का जो स्टिक है वो हम लगाएंगे और फिर इसको भी शेप बनाएंगे। पहले कॉइल के पीछे इसको बिठाएंगे, उसके ऊपर नहीं, ऊपर बिठाएंगे तो वो मोटा हो जाएगी, तो पीछे पीछे बिठाते जाना है कॉइल को। देखिए दोस्तों हमारा दूसरा सेट का दोनों कॉइल डाल के कंप्लीट हो चुकी है। अब हम यहाँ पे वही जो है तरीका इस्तेमाल करेंगे, तीन स्लॉट राइट हैंड की तरफ छोड़ के चौथे नंबर स्लॉट में हमने फिल्म पेपर डालना है। ये देखिए तो तीन स्लॉट हमने यहाँ पे छोड़ दिया, चौथे नंबर स्लॉट में हमने पेपर डाल दिया है ना। अब यहाँ से हम फिर से काउंट करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, और दस नंबर स्लॉट में आके हम दूसरा फिल्म पेपर डाल देंगे। ये देखिए जी हो गया। अब हम क्या करेंगे, जो तीसरा हमारा सेट है उसमें से दो कॉइल लेंगे और इसमें डालेंगे और दूसरा सेट का जो दो बाकी दो कॉइल है उसको हमको जो है यहाँ पे डाल के बाकी दो स्लॉट कॉइल हमने इसमें छोड़ दिया। देखिए ये वाला ये हो गया इसका काम। अब तीसरा सेट हमने ले लिया, इसमें से भी सेम हम दो कॉइल लेंगे, एक छोटा कॉइल एक बड़ा कॉइल, और बाकी जो दो कॉइल है उसको छोड़ देंगे। तो इसमें से भी हमने पहले छोटा कॉइल ले लिया है और इसको भी सेम टू सेम उसी तरह स्लॉट के अंदर डाल देंगे। आपको हमेशा लेफ्ट हैंड की तरफ इनर वायर रखना है और राइट हैंड की तरफ आपको जो है आउटर वायर रख के इसको डालना पड़ेगा। और कुछ इस तरह से फिल्म पेपर बाहर निकाल के हम उसके ऊपर फिल्म पेपर चढ़ा के स्टिक लगा के दोस्तों कंप्लीट कर देंगे। तो दूसरा कॉइल भी हम डाल लेते हैं।
तो दोस्तों देखिए यहाँ पे हमारा ये दो कॉयल भी डाल के कंप्लीट हो चुकी है। अब यहाँ पे देखिए हमारा तीन सेट का दो दो करके कॉयल यहाँ पे डाल चुकी है, बाकी दो दो करके कॉयल अभी बाकी है। तब हम हमको जो है बाकी वो दो कॉयल करके डालना पड़ेगा। तो सबसे पहले जो हमने सेट डाला था ये वाला, तो उसका देखिए दो कॉयल है बाकी, उसको सबसे पहले आपको डालना पड़ेगा। यानी यहाँ पे देखिए ये वाला जो सेट है इसका जो बाकी दो कॉयल है पहला सेट का, उसको हम अब जो है सबसे पहले डालेंगे। यानी तीन सेट का एक राउंड पूरा हुआ, अब फिर से जो है हमारा दूसरा राउंड शुरू होगी। तो यहाँ पे जहाँ पे हमारा ख़त्म हुआ वहाँ पे देखिए दो स्लॉट यहाँ पे जो ऑलरेडी भरा हुआ है। तो ये दो स्लॉट के भरा होने के बाद हम यहाँ से अगर काउंट करेंगे, देखिए तो एक दो तीन और चार, ये चौथे नंबर स्लॉट में हमारे फिलिंग पेपर डालना है। सेम टू सेम रूल्स आपको फॉलो करना है। राइट हैंड की तरफ चौ-, चौथे नंबर स्लॉट के बाद हमने यहाँ पे डाल दिया और उसके बाद फिर से यहाँ से अगर काउंट करेंगे एक से दस स्लॉट में आपको आना है। तो इस तरह से काउंट कीजिए और देखिए यहाँ पे जो है दस नंबर स्लॉट में हमने आ गया। तो सेम रूल्स है और फिर इसमें भी हमने फिल्म पेपर डाल देना है। अब जो है पहला सेट का जो बाकी दो कॉयल है हम देखेंगे, उसको ले लेते हैं। ये देखिए ये दो कॉयल बाकी था, यहाँ पे देखिए हमारा पहला सेट था, तो इसका बाकी दो कॉयल में से भी एक छोटा कॉयल है एक बड़ा कॉयल है। तो सबसे पहले आपको जो छोटा वाला कॉयल है उसको डाल देना है। और इसका भी देखिए राइट हैंड की तरफ आपको आउटर वायर रखना है और लेफ्ट हैंड की तरफ आपको दोस्तों ये इनर वायर छोड़ देना है। और सेम उसी तरह से कॉयल को आपको इस तरह से पतला बना के स्लॉट की ऊपर डाल देना है और धीरे धीरे करके कॉयल को जो है अंदर की तरफ बिठा देना है। तो दोस्तों काफ़ी लोगों को चेन Winding करने में दिक्कतें होती है, लेकिन ऐसा बात नहीं है। देखिए चेन Winding भी बहुत ही आसानी Winding होती है। अब बाकी दो कॉइल हम यहाँ पे एक से बारह स्लॉट में डाल देते हैं, बाकी एक कॉइल इसका अब यहाँ पे ध्यान रखिए, इसका जो राइट हैंड का सीरीज वायर है वो लेफ्ट हैंड की तरफ आएगी और लेफ्ट हैंड वाला जो सीरीज वायर है वो घूम के राइट हैंड की तरफ आएगी। ये चीज़ अब दोस्तों गलती नहीं होना चाहिए, नहीं तो मोटर दोस्तों आपका वर्किंग नहीं करेगी। कॉइल को कुछ इस तरह से पोजीशन में रखेंगे आप और हमेशा इस सीरीज वायर ध्यान रखिए, राइट हैंड की वायर लेफ्ट हैंड की तरफ आएगी और लेफ्ट हैंड वाला राइट हैंड की तरफ जाएगी। तो इसी इस पोजीशन में रख के कॉइल को आपको डाल देना है। सीरीज वायर दोस्तों कभी भी आप रॉन्ग मत डालिए, अच्छे से दोबारा video को पोस्ट करके देखिए, ये दोस्तों आपको समझना पड़ेगा अच्छे से। देखिए अभी हमारा एक सेट दोस्तों कंप्लीट हुआ और बाकी इसका दो लीड यहाँ पे निकल चुकी है इनर वायर, है ना। अभी इसका दोस्तों हमारा पूरा एक सेट कंप्लीट हो गया। ये देखिए ये दोनों सेट, ऊपर की दो कॉइल दो है और नीचे दो कॉइल है। अब सेकंड सेट हम डालेंगे तो ये वाला हमारा सेकंड सेट का दो कॉइल है। अब कहाँ पे है हम देख लेते हैं इसको। ये देखिए ये दो कॉइल हमारा जो सेकंड सेट डाला था, ये सेकंड सेट का दो कॉइल है। अब इसको हम इस तरह से घुमा लेते हैं। अब जो हमारा जहाँ पे ख़त्म हुआ अभी, तो वहाँ से भी हम फिर से ही रूल्स फॉलो करेंगे। तीन स्लॉट छोड़ के चौथे नंबर स्लॉट में डाल देते हैं और उसके बाद वहाँ से हम इस लेफ्ट हैंड की तरफ दस नंबर स्लॉट में दूसरा फिल्म पेपर डाल देंगे इसमें। और फिर यहाँ पे जो दूसरा सेट का दो कॉइल था उसमें से छोटा कॉइल ले लेंगे और इसको डाल देंगे। इसका भी राइट हैंड की तरफ हमारा आउटर वायर और लेफ्ट हैंड की तरफ इनर वायर छोड़ के इसको डालना है। बहुत ही आसान winding है। अगर आपको एक बार में समझ में नहीं आता तो कोई बात नहीं, आप दोबारा देखिए video को, आपको समझ में आ जाएगी। बाकी कोई भी सवाल हो, कोई भी आपका क्वेश्चन हो, मुझे कमेंट कीजिए या फिर आप मुझे Instagram पे फॉलो करके पर्सनली मैसेज करके कुछ भी पूछ सकते हो अगर आपको कोई भी चीज़ समझने में प्रॉब्लम होती है तो। देखिए हमने कॉइल को इस तरह से शेप बना लिया है। अब इसका जो दो नंबर कॉइल है उसको अभी डाल देते हैं और इसको भी सेम देखिए, राइट हैंड का सीरीज वायर हमारा लेफ्ट हैंड की तरफ आएगी और लेफ्ट हैंड वाला सीरीज वायर हमारा राइट हैंड की तरफ आएगी। जैसे कि आपको मैंने पहले ही बताया, ये जो सीरीज वायर है वो गलती नहीं होना चाहिए। इसको भी डालने के बाद अच्छे से कॉइल को बिठा देना है। और एक चीज़ ध्यान रखिए, कॉइल डालने के समय कॉइल का लीकेज नहीं होना चाहिए। तो हमारा यहाँ पे दूसरा सेट अभी कंप्लीट हो गया। पहला सेट और दूसरा सेट अभी पूरी तरह से कंप्लीट हो चुकी है। अब लास्ट सेट का दो कॉइल बाकी है, तो आपको यहाँ पे दो दो करके चार स्लॉट खाली दिखाई देगी। तो इसमें से दो कॉइल आपको एक से दस स्लॉट में जो छोटा वाला कॉइल है उसको डाल देना है और जो बाकी दो स्लॉट खाली रहेगी दो साइड में, उसमें एक से बारह स्लॉट आएगी, तो उसमें बड़ा कॉइल डाल देना है। लास्ट में आपको दो ही दो करके टोटल चार स्लॉट खाली दिखाई देगी।
तो यहाँ पे हमने डाल देते हैं एक से दस स्लॉट में सबसे छोटा कॉइल। हमारा जो तीन नंबर सेट है उसका बाकी जो दो कॉइल है उसमें से जो छोटा कॉइल है उसको डाल रहे हैं अभी। टोटल तीन सेट होती है तो बाकी दो तो कंप्लीट हो चुकी है। अब लास्ट सेट है तीन नंबर सेट, देखिए ये डाल के कंप्लीट हो चुकी है। अब इसका जो लास्ट कॉइल है एक से बारह वाला स्लॉट में हमने इसको डाल देना है। और इसका भी सेम देखिए, राइट हैंड का सीरीज वायर जाएगी लेफ्ट हैंड की तरफ और लेफ्ट हैंड वाला सीरीज वायर आएगी घूम के राइट हैंड की तरफ। तो इसको भी डाल के हम कंप्लीट कर देते हैं। कॉइल को हमेशा आप जितना भी पतला बनाएंगे उतने ही आसानी से कॉइल स्लॉट के अंदर चला जाएगी। और बहुत सारे लोग दोस्तों पूछती है कि Chain Winding और सिंपल winding में क्या डिफरेंस है। दोस्तों कोई भी डिफरेंस नहीं है, सिर्फ winding करने में ही आसानी होती है Chain Winding में। अभी देखिए हमारा टोटल तीन सेट दोस्तों winding होकर कंप्लीट हो चुकी है, बहुत ही अच्छे से और बहुत ही क्लियर तरीके से दोस्तों winding हो गया है। हमेशा winding करने के समय दोस्तों आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि कॉइल कहीं पे भी आपको लीकेज नहीं होना चाहिए, यानी कॉइल कहीं पे भी दोस्तों कट नहीं होना चाहिए। बहुत ही सावधानी से कॉइल डालना होती है Submersible motor का। जैसे कि यहाँ पे जो फिल्म पेपर हमने डाला था सेफ्टी के लिए दोस्तों, ये बहुत ही काम आती है। अगर यहाँ पे नहीं डालेंगे तो आपका जो वायर है वो ये लोहे की से टच होकर कट हो सकती है, इसलिए फिल्म पेपर डालना ज़रूरी होती है। देखिए हमने हर एक स्लॉट में दोस्तों फिल्म पेपर डाला है, इससे कॉइल और भी सेफ हो जाती है। देखिए इंडक्शन मोटर में कहीं भी लीकेज हो जाती है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यहाँ पे जो और Submersible motor होती है इसमें का थोड़ा सा लीकेज हो जाती है तो वो प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है, एम्पियर ज़्यादा लेगी, तो इसलिए बहुत ही सावधानी से हमको ये Submersible motor winding करना होती है। अब देखिए हम यहाँ पे कॉइल को सेव करना पड़ेगा, इसके ऊपर स्टिक लगेगी तो वो स्टिक वायर के साथ टच नहीं होना चाहिए, इसलिए वायर को कुछ इस तरह से हमको सेप बनाना पड़ेगा। तो देखिए कॉइल को शेप देने के बाद कॉइल और भी अच्छे से फिनिशिंग में आ गया और बहुत ही अच्छे से ये फिनिशिंग अपने आप हो जाती है। जैसे ही आप इसको इस तरह से जो है लकड़ी की हथौड़ी की मदद से इस तरह शेप बनाओगे तो अब इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब इसको हम जो है बहुत ही आसानी से जो है सेट कर सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, देखिए दोस्तों ये जो सामने वाला हिस्सा है इसको भी सेम उसी तरह से दोस्तों आपको सेव कर देना है।
देखिए दोस्तों दोनों साइड कॉइल हमारा फिनिशिंग हो चुकी है। अब इस कॉइल को हमको दोस्तों जो है बांधना पड़ेगा। तो आप क्या करेंगे, पतली जो रस्सी होती है पीवीसी, इसको आप इस्तेमाल कर सकते हो, या फिर जो ट्यूब आती है एक तरफ पतली ट्यूब पीवीसी का, उससे भी आप इसको जो है बाँध सकते हो। तो ये पिछले हिस्से हमारा कंप्लीट हो चुकी है, इसको बाँध के हम कंप्लीट कर दिया है। देखिए अब इसका जो फिनिशिंग है और भी अच्छे से हो चुकी है। अब हम क्या करेंगे, इसके सामने तरफ कनेक्शन करेंगे। तो देखिए कनेक्शन में आपको टोटल यहाँ पे सिक्स लीड देखने को मिलेगी। इसमें हम एक ही केबल लगाने वाले हैं, इसमें हम Star Connection करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे जो आपको टोटल सिक्स लीड दिखने को मिलती है, इसके में से किसी भी एक लीड को ले लीजिए। जैसे कि हमने ये वाला लीड ले लिया और इसका ऊपर का जो इंसुलेशन है हम थोड़ा सा यहाँ से इसको निकाल देंगे। देखिए अब ये इसका जो कॉपर वायर निकल के आती है। अब देखिए इसके बाद जो नेक्स्ट दो नंबर लीड आती है उसको छोड़ देना है और जो थर्ड नंबर लीड है उसको पकड़ लेना है। तो यहाँ पे हमने इसको ले लिया है देखिए। और इसके बाद दोस्तों जो चौथी नंबर लीड आती है इसके बाद, तो इसको भी हम छोड़ देंगे और जो पांचवा नंबर लीड है उसको पकड़ लेंगे इस तरह से। तो टोटल दोस्तों यहाँ पे तीन लीड हमारा एक साथ आ जाती है और इस तीनों लीड को दोस्तों अच्छे से हमको यहाँ पे ज्वाइन कर देना है। बाकी दोस्तों देखिए तीन लीड आपका रह जाती है, इसमें हमको केबल कनेक्शन करना होती है। तो आप देखेंगे हमने एक के बाद एक लीड लेके यहाँ पे Star Connection बना दिया है। इसी तरह से आप Star Connection बना सकते हो। अब इस तीन लीड के दोस्तों अच्छे से आपको ज्वाइंट कर देना है। आप चाहो तो दोस्तों इसमें दोस्तों जो सोल्डरिंग भी कर सकते हो। और इस तरह से ज्वाइन करने के बाद इसको अच्छे से आपको टेपिंग भी कर देना होगा।
आप देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमारा टोटल तीन लीड आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है, जिससे हम ये जो केबल का तीन वायर होती है रेड येलो ब्लू, तो इस तीनों लीड को हम यहाँ पे कनेक्शन करेंगे। अब आपको यहाँ पे बता दूँ, इसका कोई भी कलर आप किसी में भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। आप किसी भी कलर को किसी भी लीड पे लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। Star Connection में ऐसा ही होता है दोस्तों, कलर का कोई महत्वपूर्ण नहीं होता है, आप किसी को भी किसी में लगा सकते हो, कोई टेंशन आपको नहीं है। आपको मैं आपको एक लीड ज्वाइन करके दिखा देता हूँ। देखिए कुछ इस तरह से लीड को आपको ज्वाइन करना होती है। एक प्लायर की मदद से एक साइड आपको पकड़ के रखना है और दूसरी प्लायर से दोस्तों इसको इस तरह से घुमा घुमा के इसको भांज करके यहाँ पे लेपट लगाना पड़ती है। इस तरह से आपको फिनिशिंग करना पड़ेगा, इस तरह से बिल्कुल। ये देखिए अब इसके तीनों लीड को हमको यहाँ पे ज्वाइन कर दिया है। आप देखिए कुछ इस तरह से। अब इसको हमको टेपिंग करना होगा, तो फास्ट में आपको सभी में जो है एक बार करके टेप लगाना पड़ेगा। तो दोस्तों फास्ट टेपिंग के बाद आपको सेकंड में एक कांचा रबड़ लगाना पड़ेगा। कांचा रबड़ लगाना बहुत ज़रूरी होती है, इससे ये वाटर प्रूफ और बहुत ही अच्छे से टेपिंग भी हो जाती है। उसके बाद थर्ड में आपको फिर से ब्लैक टेप लगाना पड़ेगा और ये आपको दो राउंड लगाना पड़ेगा और कांचा रबड़ भी आपको दो राउंड लगाना पड़ेगा। देखिए ये कंप्लीट हो गया, बाकी दोनों को इसी तरह से टेपिंग करना पड़ेगा। तीन लीड हमने यहाँ पर टेपिंग करके कंप्लीट कर दिया है। अब केबल की जो गोड़ा है उसमें थोड़ा सा कांचा रबड़ लगाना पड़ेगा ताकि केबल के अंदर पानी ना जा सके इस तरह से। अब इसके ऊपर फिर से हम थोड़ा सा टेपिंग कर देते हैं इस तरह से। ये देखिए ये हो गया। अब इस लीड को हम जो है कॉइल की ऊपर इस तरह से नहीं बिठाएंगे। कॉइल की इस तरह से ऊपर अगर बिठाएंगे तो दिक्कतें होगी बाद में सेटिंग करने में, तो इसे नहीं बिठाना है आपको। कॉइल की जो सामने इस तरह से रख के इसको जो है धागे की मदद से, पीवीसी धागे की मदद से बांधना पड़ेगा। तो हम इसको बांध के कंप्लीट कर देते हैं। video को थोड़ा सा स्किप हमने कर दिया। देखिए हमने इस तरह से इसको कुछ फिनिशिंग कर दिया है। आप देख सकते हो बहुत अच्छे से ये फिनिशिंग हो चुकी है। अब इसको हम फिटिंग करने के लिए रेडी है। आप देख सकते हो बहुत अच्छे से क्लियर तरीके से ये सब कुछ कंप्लीट हो गया है और देखने में भी अच्छा लग रहा है। ये देखिए दोस्तों, आपको बता दूं, आप इसको winding करने के बाद एक बार टेस्टिंग ज़रूर कर लीजिए।
सबसे पहले तो इसका क्वांटिटी चेक कीजिए। देखिए ये क्वांटिटी इसका आ रहा है, मीटर के सुई उठ रहा है, इसके मतलब क्वांटिटी देखिए दोस्तों आ रहा है। तो क्वांटिटी बिल्कुल इसका सही है, लीड का, हर एक लीड का। अब इसका हम जो है लीकेज टेस्टिंग करेंगे, यानी आर्थिंग या फिर लीकेज आप बोल सकते हो। एक तो हमने सभी लीड के साथ जोड़ देना है और दूसरा मीटर का जो तार है उसको पानी में डुबा देना है इस तरह से। अगर आपका जो मीटर का सुई अगर उठती है थोड़ा सा भी तो मतलब इसमें शॉर्ट है या फिर लीकेज है आपकी कॉइल में। अगर नहीं उठती है इसकी मतलब कॉइल आपका ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो मीटर है बिल्कुल सही है, आप देख सकते हो वो नहीं उठ रहा है। हमने एक वायर जो है पानी में डुबा के रखा है, देखिए ये वाला, फिर भी ये हमारा सुई नहीं उठ रहा है। इसका मतलब कॉइल का जो हमारा winding है बिल्कुल सही है। और यहाँ पे आपको बता दोस्तों हमने फोर एम एम का जो केबल है वो इस्तेमाल किया है Star Connection में। अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर भी एक फाइव नंबर का फिल्म पेपर लगाएंगे ताकि हम जब स्टिक लगाएंगे इसके साथ टच ना हो और कोई भी यहाँ पे जो है लीकेज वगैरह ना हो। तो इस तरह से दोनों साइड आपको फिल्म पेपर लगा के इसको सेटिंग करना पड़ेगा। तो देखिए दोस्तों आपको इस पर दो तरह का स्टैक देखने को मिलती है। तो जो छोटा वाला स्टैक है और एक बड़ा वाला स्टैक है। तो बड़ा वाला जो स्टैक है वो आपका पीछे की तरफ जाएगी और जो छोटा वाला स्टैक आप देख रहे हो ये आपकी सामने की तरफ यानी जो केबल है उसकी तरफ आपको लगाना पड़ेगा। तो चलिए हम इसको स्टैक लगा देते हैं। तो यहाँ पे आपको एक खांच देखने को मिलेगी, इस खांच की साइड टू साइड आपकी ये बैठ जाएगी कुछ इस तरह से। तो इसको बिठा देना है और चारों स्टैक बिठाने के बाद इसके सामने की तरफ जो हाउसिंग है उसको लगा देना है। इसकी चारों होल के साथ इसको मिला के कुछ इस तरह से देखिए इसको बिठा देना है। बहुत ही सावधानी से काम कीजिए क्योंकि ये जो है लोहे है, इसमें आपको हाथों में दोस्तों जो है आ, लग सकती है, इसलिए बहुत ही सावधानी से आप काम करना क्योंकि भारी भारी ये जो सभी सामान है तो बहुत ही सावधानी से काम करना है। और जब रोटर आप डालोगे तो और भी सावधानी से आपको रोटर डालना पड़ेगा। वायर में किसी तरह से भी कोई भी लीकेज नहीं होना चाहिए। तो बहुत ही सावधानी से आप रोटर डालेंगे। उसके बाद ये देखिए पीछे की तरफ जो हाउसिंग है उसको भी हम डालेंगे। पीछे की तरफ हमने जो बड़ा वाला साइज़ का स्टैक है वो लगाया है। अब हमने पीछे की तरफ जो हाउसिंग है इसको भी लगा देते हैं कुछ इस तरह से। और कुछ इस तरह से हम इसको हैमर मार के थोड़ा सा सेट कर देते हैं।
और केबल में जो यहाँ पे आपको एक रबर लगाना पड़ेगा, इसमें जो क्या है बाकी जो रेत मिट्टी है वो कॉयल के अंदर नहीं जाएगी। उसके बाद जो इसका सेकेंड हाउसिंग है उसको भी हमने लगा दिया है, जिसके साथ हमारा फ़ैन यानी एम्पुलर जो है वो सेटिंग होगी। उसके बाद इसके अंदर जो चारों नाट है उसको टाइट करने के बाद पीछे की तरफ हम यहाँ पे इसका एक चाबी है उसको रखेंगे। उसके बाद इसके जो थास है उसको यहाँ पे सेट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे जो लॉक है ना उसको भी आपको यहाँ पे लगा देना है। सर क्लिप इसमें इस तरह से फिटिंग करेंगे और थास वगैरह लगा के हम इसको यहाँ पे सेटिंग कर देंगे। और हाथ से दोस्तों इस तरह से आपको घुमा कर देख लेना है कि मोटर आपका फ्री है या जाम पे फ्री होना चाहिए। जैसे ये मोटर हमारा फ्री है और इसका सब कुछ कंप्लीट हो चुकी है, आप देख सकते हो। तो आप चाहो तो एक बार फिर से इसके अंदर पानी डाल के इसका टेस्टिंग कर सकते हो, अर्थिंग वगैरह यानी लीकेज वगैरह आप इसमें टेस्टिंग कर सकते हो। और अगर आपके पास थ्री फेज़ लाइन अवेलेबल है, लेवल होती है तो आप इसको टेस्टिंग कर सकते हो चला के। जैसे कि हमारा पास थ्री फेज़ लाइन अवेलेबल नहीं है तो हम इसको चला के नहीं टेस्टिंग कर सकते। तो बाकी इसका जो हमने इसके अंदर पानी डाल के टेस्टिंग किया है मीटर से, तो इसका सब कुछ सही है। तो इसमें हमने जो एम्पुलर है इसको भी सेटिंग कर दिया है, आप देख सकते हो। तो दोस्तों I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। कोई भी सवाल हो दोस्तों ज़रूर कमेंट करके पूछिए। Thank you.